हे गाइस, नमस्कार, welcome back to Kajal's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का टेस्टी कुरकुरा नाश्ता स्नैक्स, जिसे आप आसानी से बना सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कुरकुरा क्रिस्पी बनता है। ये देखो खाने में कितना टेस्टी लग रहा है ना, इसे बनाना भी उतना ही आसान है। तो चलो हम रेसिपी की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ हम एक पैन लेंगे, पैन में हम ऐड करेंगे, मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल लिया है। ऑयल जैसे कि हम कोई ना कोई सब्ज़ी फ्राई करते हैं उसके बाद तेल बच जाता है, तो वो वाला तेल मैंने यहाँ पे ले लिया है वन टेबल स्पून। आप चाहे तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। अभी हम यहाँ पे डाल देंगे Garlic, वन टीस्पून Garlic डालना है। मैंने यहाँ पे चॉप करके डाला है, आप चाहे तो इसे क्रश करके भी डाल सकते हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे Chilli Flakes, हाफ टी स्पून है। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह जो आप यह लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें ऐड करेंगे सूजी। यहाँ पे आधा कप सूजी लेनी है और सूजी को हमने डाल देना है। अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम सूजी को जो है लगातार चलाते हुए एक मिनट तक पका लेंगे। हमने यहाँ पे ध्यान रखना है सूजी को हमने अच्छे से पकाना है, नहीं तो क्या रहेगा, सूजी कच्ची कच्ची सा टेस्ट आएगा, कच्चा कच्चा सा। तो हमने इसीलिए सूजी को अच्छे से पका लेना है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे नमक, हाफ टी स्पून नमक लिया है, अच्छे से डालकर मिक्स करेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। यहाँ पे आधा कप सूजी है तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक कप पानी ऐड करना है, लेकिन ध्यान क्या रखना है, पानी को एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, अच्छे से चलाते हुए मिक्स करते जाएंगे ताकि सूजी में किसी भी तरह की गांठ ना बने। बस हमने यहाँ पे यही ध्यान रखना है, लगातार चलाते हुए मिक्स करते जाना है और पानी डाल देना है। अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी हम सूजी को तब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो है पैन को ना छोड़ने लगे, डो की फॉर्म में ना आ जाए, तब तक हमने सूजी को अच्छे से पका लेना है। फ्रेंड्स, आपको पता है ये जो नाश्ता है ना, इसे आप बनाकर फ्रीज़र कर सकते हैं कम से कम सेवन टू एट डेज़ के लिए, और जब दिल करे आप इसे बनाकर खा सकते हैं। हमारा यहाँ पे मिक्सचर रेडी हो चुका है। अभी हम यहाँ पे लेंगे पोटैटोज़, उबले हुए आलू लिए हैं यहाँ पे, चार आलू लेने हैं। आलू का छिलका निकाल देंगे। आलू का छिलका निकाल दिया है। अभी हम यहाँ पे एक बॉल लेंगे और एक ग्रेटर लेंगे, कद्दूकस ले लेना है और आलू को जो है हमने कद्दूकस कर लेना है। यहाँ पे आप चाहे तो आलू को मैश भी कर सकते हैं, लेकिन हमने ध्यान क्या रखना है, कोई भी मोटा जो है आलू किसी प्रकार का ना हो। अभी हम इसमें ऐड करेंगे धनिया, एक हरी मिर्च ऐड करनी है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक, हाफ टी स्पून लिया है। और हम, हमने यहाँ पे सूजी वाला मिक्सचर चेक कर लेते हैं। ध्यान क्या रखना है, सूजी वाला मिक्सचर ठंडा हो जाना चाहिए। उसके बाद हमने यहाँ पे आलू वाला मिक्सचर इसमें डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है।
बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम यहाँ पे। बहुत ही बनाने में आसान है यह नाश्ता और बहुत ही टेस्टी बनता है। बस आपको सूजी वाला मिक्सचर रेडी करना है और आलू वाला मिक्सचर रेडी करना है। मिक्सचर हमारा रेडी है। अब हम इस तरह से इसकी छोटी-छोटी बॉल्स रेडी कर लेंगे। मिक्सचर में से छोटी-छोटी बॉल्स इस तरह से हमने बना लेनी है। ये देखो सारी की सारी बॉल्स इस तरह से हम रेडी कर लेंगे। अभी हम यहाँ पे लेंगे एक टोकरी, किसी भी तरह का बास्केट होती है ना हमारे घर में, उसका ढक्कन ले लेना है या फिर इस तरह की बास्केट ले लेनी है। इसे इस तरह से इसमें बॉल को रखेंगे और इस तरह से इसे प्रेस कर देंगे। इस तरह से हमने इसमें लगा देना है। ये सिर्फ डिज़ाइन बनाने के लिए किया हमने यहाँ पे, इस तरह की शेप देने के लिए किया है। एक पार्ट ऊपर की ओर इस तरह से उठाएंगे और इस तरह से इसे बंद कर देंगे। अभी सारा का सारा सूजी के मिक्सचर को हमने इस तरह से कर देना है। अभी इससे क्या है, एक तो शेप आ रही है, दूसरा जो है हम इस तरह का नाश्ता रेडी कर रहे हैं इसीलिए कर रहे हैं। अब आप चाहे तो अगर आपके पास टोकरी नहीं है तो किसी भी तरह की कड़छी लेकर या फिर इसी तरह से आपको प्रेस करके इसे राउंड शेप दे देनी है और इस तरह का हमने नाश्ता रेडी कर लेना है। अभी आप इस स्टेज पे इसे जो है फ्रीज़र करके रख सकते हैं और सेवन टू एट डेज़ के लिए रख सकते हैं आप इसे। तेल हमारा यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गया है, पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। अभी हमने गरम तेल में इसे डाल देना है। अभी हमने ध्यान क्या रखना है, तेल हमारा गरम है लेकिन हमें इसे जो फ्राई करना है मीडियम हॉट ऑयल में फ्राई करना है। गरम तेल में डालने के बाद फ्लेम को जो है मीडियम कर देना है, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखनी है, नहीं तो क्या होगा फिर से अच्छा सा कलर आ जाएगा, अंदर से जो है कच्चा कच्चा रह जाएगा। क्रिस्पी और टेस्टी बनाने के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। अब ये दूसरी बात क्या ध्यान रखनी है, इसे आपने जब हिलाना है तो किसी फोक से हिलाना है, कड़छी से नहीं हिलाना, वरना ये जो है टूट जाएंगे, चिपक जाएंगे या फट भी सकते हैं। बिल्कुल अंदर जैसे सूजी जो है फट भी सकती है, तो आपने ध्यान रखना है भाई। इसको जब भी हिलाना है फोक से या किसी स्पून से आप इसे हिला सकते हैं। एक साइड से फ्राई हो जाने पर हम इसे जो है धीरे-धीरे इस तरह से पलट लेंगे। जैसे आप देख रहे हैं ये जो नाश्ता है बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही कुरकुरा क्रिस्पी बनता है। और नहीं ट्राई किया है तो ज़रूर ट्राई करना। मैंने जब ये जो स्नैक्स बनाए थे मैंने एक ही खाया मुश्किल से, क्योंकि मेरे को दूसरा जो है खाने का मौका भी नहीं मिला। मेरे बच्चों ने उससे पहले चट कर दिया था, इतना टेस्टी बनता है। तो अभी बच्चे जो हैं फ़ैन है आजकल बाहर का खाने के, तो आप जो है घर पे ही बच्चों को जो है टेस्टी कुरकुरा नाश्ता बनाकर दे सकते हैं, जिससे बच्चे भी खुश हो जाएंगे और मम्मा भी खुश हो जाएगी। तो हमारा ये देखो किस तरह से कुरकुरा क्रिस्पी सा मतलब हो गया है, एक अच्छा सा कलर आ गया। थोड़ा सा और इसे इस तरह से हम पका लेंगे। ये देखो अभी बिल्कुल परफेक्ट कलर आ गया है, अच्छे से हमारा यहाँ पे ये रेडी हो चुका है नाश्ता। अभी हम इसे निकाल लेंगे, इसे निकाल लेना है। अभी इसके ऊपर मैंने यहाँ पे डाला है चाट मसाला, ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। और आपको पता है एक टाइम पे इतना सारा नाश्ता जो है बन जाता है। अभी तो मैंने थोड़ा सा मटेरियल लिया था, बाकी सारा फ्रीज़र कर दिया था और बाद में शेप्स देकर मैंने उसको फ्रीज़र कर दिया। ये देखो नाश्ता बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है और ये देखो कितना क्रिस्पी बना है। बनाने में भी बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching. Thank you.